दोस्तो अगर आप भी चाहते हैं एक ब्रैंड न्यू स्मार्टफोन पर्चेस करना एंड आपका बजट है 15,000 रुपीज दिन इस वीडियो को इन तक देखते रहे कि कि आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा टॉप 5 ब्रैंड न्यू अपकमिंग स्मार्टफोन जिनका प्राइज होगा 15,000 रुपीज के अंदर सुद्सो होच दिएस और दोट इनी फदल डू लेट्स के इन इस वीडियो इसलिस के सबसे पहले जो स्मार्टफोन आता है वो है डेफिनेटली शाओमी की तरप से आने वाला शाओमी रेडिमी नोट 8 प्रो यहाँबे आपको दिया जाएगा 6.5 इंचेस का IPS LCD पैनल जहाँबे आपको गुडिला ग्लास 551 प्रोटेक्शन दिया जाएगा इसके साथ यह डिवाइस आएगा एक डियू ड्रोप नौच का डूट के साथ और प्रोसेसर में आपको दिया जाएगा मिडिया डिक का हेलियो G90D जो की मिडिया डिक का लेडेश्ट गेमिंग चिपसेट है यहाँबे आपको दिया जाएगा 4500 मिलियम्पर का बिगर बैटरी साइज स इसके साथ यहाँब आपको फ्रंड में 25 मिगपिक्सेल और एफ 2.2 एपर्चर वाला सेल्फी शूटर भी देखने को मिल जाएगा लास्टली इस डिवाइस का बेस वेरेंट एंड जो की आएगा 4GB RAM और 64GB ROM के साथ उसका प्राइस रेंज होगा लगबग 14 से 15,000 रुपीज के अंदर एंड यह डिवाइस इंडिया में लाउंच होगा लगबग 28th of October से लेके 30th of October के बीच में नमबर 2 में जो डिवाइस आता है वो है OPPO की तरब से आने वाला OPPO Reno 2F यह डिवाइस आएगा 6.5 इंचेस के AMOLED पैनल के साथ इसका मतलब कि आपको यहाँ पे in-display fingerprint sensor भी दिया जाएगा प्रोसेसर के अगर हम बात करें सो यह डिवाइस आएगा Mediatek Helio P70 जिपसेट के यहाँ पे इसका primary sensor होगा 48MP का, सिल्फी में आपको यहाँ पे एक pop-up selfie mechanism दिया जाएगा और यहाँ पे इसका resolution होगा 16MP का, बैटरी कैपसिर के अगर हम बात करें सो यह डिवाइस आएगा 5000mAh के bigger battery size के साथ और यहाँ आपको वूक चर्ट 3.0 का भी feature देखने को मिल जाएगा pricing के अगर हम बात करें सो इस device का base variant और जो की आएगा 6GB RAM और 64GB ROM के साथ उसका price range होगा लगबग 13-14,000 रुपीज के अंदर यह device आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा लगबग 20th of October से लेके 30th of October के बीच में थर्ड नंबर पे जो device आता है वो है Honor की तरप से आने वाला Honor 10i और यह device आएगा 6.2 इंचेस के IPS LCD पैनल के साथ जहापे आपको दिया जाएगा dewdrop notch cutout और गुडिला गलास 5-pack production प्रोसेसर के अगर हम बात करें सो यह device आएगा Honor के डिवाइटेट चिपसेट के साथ जो की है Kir ADN 710, now cameras के अगर हम बात करें सो इस device के rear में आपको दिया जाएगा triple vertical rear camera setup और जहापे आपको primary sensor मिलेगा 24 megapixel का और यहापे आपको front में 32 megapixel and f2.2 aperture वाला selfie shooter देखने को मिल जाएगा, battery capacity के अगर हम बात करें सो इस device में आपको 3400 mAh का battery backup देखने को मिल जाएगा and इस device का pricing होग लगबग 13 to 14,000 rupees for the base variant and जो की आएगा 4 GB RAM के साथ and इसके launch date के अगर हम बात करें सो इसका official कोई date release नहीं हो है but आपको end of October इस device इंडिया में देखने को मिल जाएगा नमबर 4 में जो डिवाइस आता है वो है Huawei के तरब से आने वाला Huawei Enjoy 10 Plus इसका मतलब के आपको यहापे पॉप अप सेलफी कामरा दिया जाएगा and जो की होगा 16MP प्रोसेसर के अगर हम बात करें सो यह डिवाइस आएगा Kiryan 710F chipset के साथ and यहाप आपको rare में दिया जाएगा triple vertical rare camera setup जहाँ प्राइमेरी सेंसर होगा 48MP का इस device में आपको 4000mAh का बैटरी भी देखने को मिल जाएगा and यह device का price range होगा लगबग 14-15,000 रुपीज for the 4GB base variant यह device इंडिया में लाँच होगा लगबग 25th of October से लेगे 30th of October के बीच में Lastly, number 5 में जो device आता है वो है Honor की तरफ से आने वाला Honor का 20S यहाप आपको दिया जाएगा 6.26 inches का Super AMOLED पैनल जाहाप आपको मिलेगा Gorilla Glass 5 का एक प्रोडेक्शन यहाप इस device के left side में आपको दिया जाएगा पंचोल camera cutout जो की होगा 32MP के camera sensor के साथ Rare में आपको दिया जाएगा triple vertical rare camera setup जिसका primary sensor होगा 48MP का प्रोसेसर की अगर हम बात करें तो इस device में आपको Kiryan का 810 chipset दिया जाएगा बैटरी के बस्ति के अगर हम बात करें तो यह device आएगा 3750mAh के बैटरी बैटरी बैफ के साथ जहाँ पे आपको मिलेगा एक Quick Charge 3.0 का support भी नाव यहाँ पे इसका biggest variant का price होगा लगबग 15-16,000 रुपीज जो की आएगा 6GB RAM और 64GB ROM के साथ यहाँ पे इस device का इंडिया में launch होने का release date के अगर हम बात करें तो यह device आपको इंडिया में by the end of October देखने को मिल जाएगा So guys, आज के वीडियो में बस इतना है I hope कि इन 5 devices में से आपको आपका पसंदीदा device देखने को मिल चुगा होगा इस में से मेरा favorite है Redmi Note 8 Pro And आप मुझे comment पर बदाई कि आपको इन 5 devices में से कौन से device सबस्यादा पसंद आया And इस बाले वीडियो के लिए एम करते है 5000 likes के लिए देखलो प्लीज एक like कर देना मैं मिल तो आपको इन एक्सक्राइम पर से तब दो के लिए जाए हैं बदने मातर